Ram Ram ji, मैं आपका अपना VKS Vinod Kumar Sukhralia. तो प्यारे दोस्तों, आप सभी का मेरे एक और न्यू ब्लॉग में स्वागत है। तो प्यारे दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल VKS Chhotu. क्या दोस्तों, VKS Chhotu. तो दोस्तों आज मैं आया हूँ स्ट्रॉबेरी के बाग में। आप देख रहे हैं भाई, एक बार दिखा दे सारे के। तो आप देख रहे हो दोस्तों, ये बाग है कम से कम 1.25 किले में है भाई, ठीक है, ज़्यादा ही बेशक हो 1.25 किले में है ये बाग, स्ट्रॉबेरी का बाग है, ठीक है। और आपको दिखाएंगे दोस्तों और मिलवाएंगे जो यहाँ पर रहते हैं, यहाँ पर काम करते हैं, ठीक है। तो आज का ब्लॉग बहुत ही खास होने वाला है और आपको दिखाएंगे पौधे भी, और जो आपको ये जो नाली दिखी है, ठीक है, ये भी दिखाएंगे, इनके बारे में बताएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले दिखाते हैं आपको यहाँ पे पौधे कितने बड़े हो चुके हैं और उनको फूल भी आ चुके हैं। तो दिखा दे भाई, देखो भाई, ठीक है, ये फूल भी आ चुके हैं और फल भी लग चुके हैं।
फल भी लगना शुरू।
देखिए फल है, स्ट्रॉबेरी का बाग है ये, ठीक है। तो आगे चलते हैं, आगे दिखाते हैं। तो देखो ये जो पाइप लगी हुई है काली काली, इनमें पानी सप्लाई होता है, ठीक है। और इससे पहले यहाँ पर फुहारे लगे हुए थे, ठीक है, जो जैसे कि आपने देखा कि गार्डन देखा उस तरह ये यहाँ पर छोटे थे, वहाँ पर बड़े थे, ठीक है। और मिलवाते हैं दोस्तों अब जो यहाँ पर काम करते हैं, ठीक है, उनसे। तो हमारे साथ जुड़े हुए हैं विनोद भाई, तो मिलवाते हैं। तो विनोद भाई, आप क्या कहना चाहोगे, कब से लगा गया है बाग और कितने दिन में?
राम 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 भाई, अभी तो 1.5 महीना हुआ है इसको, और 1.5 महीने में अभी फूल भी आना शुरू हो गया है और फल भी कितने कितने लगना शुरू हो गया है। और इसमें खार पानी दे रखा हूँ, कम से कम तो ये 10 रोज में जो पूरा एकदम ये लगने लग जाएगा एक साथ।
तो बताते हैं भाई, 10 दिन में लगना शुरू हो जाएगा फल, ठीक है। तो पानी कितने दिन में एक बार देते हैं?
पानी तो आधा आधा घंटा, एक एक घंटा मतलब जो है डेली का चलाता हूँ ट्यूबवेल को इसमें।
तो जो गैप है पानी का, आध घंटे बाद या घंटे बाद चल जाते हैं, ठीक है।
हाँ,
तो आपको दिखाते हैं पानी कहाँ से निकलता है इस पाइप में। तो देखिए,
ये जो ड्रिप है, ये ड्रिप है, इसमें सुराख है, एक एक फुट पर सुराख है। इसके सुराख के द्वारा जो पानी निकलता है टोपे टोपे, और सबका जड़ में रसता है ये पानी,
तो इसमें बहुत सारे इस तरह के छेद है भाई, ठीक है। पूरी एक बार उधर दिखा दे सारे के। तो जितनी भी आप ये पाइप देख रहे हैं भाई, ठीक है, सारी में छेद है, ठीक है। और इनका कंट्रोलर भी है, तो कंट्रोलर भी दिखाएंगे और उसके बारे में पूछे भी हैं। तो चलिए कंट्रोलर दिखाते हैं, आइए। और आप देखते रहिए और बने रहिए VKS Chhotu YouTube channel के साथ, ठीक है। तो देखो भाई, ये सबसे मोटी पाइप है, इसमें से पानी जाता है दोनों तरफ, ठीक है, इस तरफ भी और उस तरफ भी जाता है, ठीक है।
दोनों साइड किला के बीच में है।
और ये कंट्रोलर लगा हुआ है भाई, ठीक है।
तो आप ये कहाँ से कंट्रोल करते हो इसको जो पानी आता है?
जो इंजन नहीं है, इंजन के पास में सारे इसका मीटर लगा हुआ है, वो इंजन है
इंजन दिखा दे भाई उधर, देखो वो आप देख रहे हो ये दूर है, ठीक है, इंजन है तो वहाँ से,
वो वहाँ पर है, उसमें से सारे सिस्टम कर रखा हूँ। वही इंजन में से सारे सिस्टम पानी का कर रखा हूँ, सारे बाल लगा हुआ है। जब खोलने को होता है तो इधर को खोल देते हैं, नहीं तो बंद कर देते हैं वहाँ पर।
ठीक है। देखो भाई, और कुछ कहना चाहोगे आप?
बस आप क्या कहेंगे भाई, बस देखिए यही है जो खबर है।
तो आपने देखा भाई, और इसमें से आ जा भी सकते हैं और इसकी अच्छी तरह से रखवाली होती है, रात को ज़्यादा करनी पड़ती है ताकि कोई जानवर ना आए और इनको कुचल कर ना जाए, ठीक है।
हाँ
और स्ट्रॉबेरी का आप सभी को पता है भाई, ठीक है, क्या रेट चल रहा है क्या नहीं। छोटा सा पैकेट मिलता है 100 ग्राम का, महंगा, ठीक है। तो और दोस्तों मैं बता दूं अब तक के इसमें 10 लाख रुपए लग चुके हैं, है ना।
हाँ, 10 लाख लग लिया इसमें।
और दोस्तों 2-3 बार पाइप इसकी बदली जा चुकी है, ठीक है। और काफ़ी महंगी महंगी पाइप आती है। और आपने देखा भी हर एक फुट पे छेद है, ठीक है। तो इन छेद के कारण इसमें पानी आता है पेड़ पौधों में, और फूल भी लगने शुरू हो गए हैं, ठीक है। और बहुत ही अच्छे यार भाई, मेरा तो खाने का मन कर रहा है लेकिन लगी हुई नहीं है, तो सबसे पहले यहीं से खाएंगे। और देखो अपने गांव का ही है, मेरे गांव का है, मेरे गांव का नाम है kheri Damkan, ठीक है। और मेरे गांव में लगा हुआ है, और जब भी लगेगी मैं ताज़ी ताज़ी तोड़ के मैं अपने हाथों से खाऊंगा, ठीक है। और देखो भाई कितनी उसमें से लगा हुआ है, इधर दिखा दे भाई, धीरे धीरे सारे घुमा दे एक बार।
आराम आराम से ये सारे पेड्ढे के खाली रखना चाहिए उसको, सारे सिस्टम आ जाएगा। नहीं वो थोड़ा सा ये इंजन के दौरे चल बढ़ते हैं।
तो अब दिखाएंगे दोस्तों आपको इंजन जहाँ से इसकी सप्लाई की जाती है।
हाँ,
देखो दोस्तों ये सिस्टम है, हमें बताएंगे कैसे क्या है।
ये जो सिस्टम ये इंजन द्वारा जो है यो बाल है और यो मीटर है। जितने पे इसको चलाना होता है, जितने पर चलाता हूँ, एक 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 पर से शुरू करता हूँ इसको चलाना, पूरा प्रेशर देता है यो। अगर दवाई घोलने को होता है तो इसको बंद कर करके ये पाइप जो ये है ये ड्रम में गिर देता हूँ इसे, और इसके द्वारा जो है दवाई जो है सबका जड़ में चला जाता है।
तो देखा दोस्तों आपने किस तरह कंट्रोल बनाया, बहुत ही अच्छा कंट्रोल है भाई, ठीक है। और देखो कंट्रोल होना चाहिए तभी अच्छा होता है, ठीक है। और आपने ये मीटर भी देख लिया है, ठीक है, इसमें पता चलता था कि कितना प्रेशर चला हुआ है, ठीक है, कितना नहीं है, ठीक है।
हाँ,
तो बहुत ही अच्छा है।
तो ओके विनोद भाई।
ये पानी कंट्रोल है, इसमें जाली है और पानी जो भी होगा कचरा नहीं जाएगा आगे, सारे कचरा इसमें रह जाएगा।
अच्छा, ठीक ठीक।
हाँ, साफ पानी।
देखो भाई ये है फिल्टर के लिए अच्छा पानी जाएगा, और इसमें अच्छे पानी की तरह इसकी नलाई होगी, इसकी बुआई होगी, बुआई तो हो चुकी है, नलाई होगी, जो पानी की ज़रूरत है वो भी मिल जाएगी।
हाँ
और समय समय पर नलाई होती है इसकी, और समय समय देखभाल होती है, ठीक है।
हाँ,
तो आपने देखा कि <clears throat> कहीं भी इसमें वो नहीं है, कचरा नहीं है, कहीं भी अनावश्यक है वो नहीं है, कचरा मतलब घास फूस नहीं है, ठीक है। तो आप देख सकते हो दोस्तों इसमें पानी भी आया हुआ है।
सलाब है।
थोड़ा सा, ठीक है। इस तरह से इसमें पानी आता है ताकि जो ये पौधे हैं इन तक पानी पहुंच सके, ठीक है। और आगे हम आपको दिखाते हैं, तो देखते रहिए किस तरह है ये बाग है। और दोस्तों बहुत ही अच्छा ये बाग है, ठीक है। और 10 या 15 दिन के अंदर यहाँ पर स्ट्रॉबेरी यानी फल लगना शुरू हो जाएगा, ठीक है, या 2-3 दिन के बाद फिर पक भी जाएंगे, ठीक है। तो विनोद भाई <clears throat> जो ये पकने कब तक शुरू हो जाएगा? मतलब 10-15 दिन के बाद तो लगने हो जाएंगे।
हाँ 15 दिन के बाद लगना शुरू हो जाएगा ये।
अच्छा, उसके बाद कितना समय लेते हैं पकने में? नहीं
पकने में कोई समय नहीं, बस 2 से 4 रोज में बस।
तो फल लगने के बाद भाई देखो 2 या 4 दिन में पक जाएंगे, ठीक है। बेशक आप तोड़ के खा सकते हो। तो दोस्तों अगर ब्लॉग आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, लाइक नहीं करते कमेंट जरूर कीजिए, ठीक है। तो प्यारे दोस्तों आशा करता हूँ आप सभी को ब्लॉग अच्छा लगा होगा स्ट्रॉबेरी बाग का, ठीक है। और दोस्तों अच्छा लगा हो तो कमेंट जरूर करना। और मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए आप एंजॉय कीजिए और मस्ती में रहिए और <clears throat> खूब सारी एंजॉय कीजिए। तो जय हिंद।